Hello students, Maths Class 6th Exercise 1.2, Question No. 11 Statement, the distance between the school and the house of a student's house is 1 km 875 m. Given क्या है? कि distance दिया गया है between the school and the house of a student's house. किसी student के school और उसके house के बीच का, जो distance है, वो दिया गया है, वो कितना है? 1 km 875 m distance है school से house का. Every day she walks both way, यानि कि वो क्या करती है? हर रोज both way जाती है, यानि कि school जाती भी है वो और वापिस भी आती है. Find the total distance covered by her in 6 days. हमने find करना है कि वो कितना total distance cover करती है, कितने दिन में? 6 days में. जबकि वो दो बार जाती है, सुबह school जाती है, 1 km 875 m वो सुबह जाती है, फिर वापिस आती है, यानि कि एक दिन में वो दो बार जाती है, टू टाइमस वो ये वाला जो ये distance है, वो टू टाइमस एक दिन में cover करती है, तो 6 days में तो वो 12 times cover करेगी distance, तो आप देखते हैं, 6 days में कितने किलोमेटर वो distance cover करती है, फर्स्ट ओफोल हम लिखते हैं, distance between the school and the house, distance between the school and house, is equal to 1 kilometer 875 meter, kilometer और meter में value given है, हम इसे किस में change करेंगे meter में, kilometer को किस में convert कर देंगे, meter में convert कर देंगे, तो यहाँपे 1, 1 meter is equal to, 1 kilometer is equal to 1000, 1 kilometer में कितने होते हैं, 1000 meter होते हैं, तो यहाँपे 1 kilometer 875 meter को convert करना है, तो 1 km में 1000 m प्लस में 875 m कितना आया 1875 m में convert कर दिया हमने इसे यानि कि 1 km 875 m किसके equal लाया हमारा 1875 m के equal लाया अब हम क्या करेंगे distance covered each day each day वो क्या करती है बोथ वे जाती है यानि कि वो जाती भी है और आती है यानि कि 2 times वो कर रही है तो distance एक दिन में कितना कर कर रही है distance covered distance covered in one day one day में वो कितना distance cover कर रही है इतना distance है multiply by two two से multiply करेंगे क्योंकि one day में वो two times एक दिन में वो दो बार ये जाती है बोथ वे जाती भी है और वो आती भी है यानि कि दो बार एक दिन में इतना distance cover कर रही है वो एक दिन में दो बार ये distance cover कर रही है तो हम कितना distance cover किया एक दिन में उसने multiply करेंगे यानि कि 3750 मीटर एक दिन में इतना distance cover कर रही है और हमने बताना क्या है distance cover total distance covered by her in 6 days तो हमने बताना है distance covered in निकालना है distance covered in 6 days एक दिन में कितना distance cover किया 3750 मीटर तो 6 days में कितना करेगा ज़्यादा करेगे तो ज़्यादा के लिए multiply 0 से multiply करेंगे 065 30 33 6 7 जा 42 42 प्लस 3 45 45 प्लस 4 63 जा 18 18 प्लस 4 22 इतने मीटर दिस्टेंस उसने cover कर रही है वो 6 days में तो हम लिखेंगे लास में देर्फोर दिस्टेंस कवर देर्फोर दिस्टेंस कवर्ड इन 6 days का दिस्टेंस